Mahadev, astro nishant bharddwaj में मैं आपका स्वागत करता हूं दोस्तों। सबसे पहले तो मेरे सनातन परिवार के जितने भी सदस्य हैं उनका कोटि कोटि अभिनंदन है भाई, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे निवेदन है कि प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और कंट्रीब्यूट ज़रूर कीजिए। और आज, आज के विषय पे हम बात करते हैं, उसका टाइटल है याचना नहीं अब रण होगा, संग्राम बड़ा भीषण होगा। बहुत समय से ये लोग जो फर्जी किसान हैं, खालिस्तानी आंदोलनकारी हैं, इन्होंने बड़े समय से उपद्रव मचाया हुआ है और इनके विषय में मुझसे कई बार लोगों ने पूछा, <coughs> मैंने लाइव भी किया था। सरकार नहीं चाहती थी कि जनहानि हो, लोग मरे। ये उपद्रवी यही चाहते थे कि सार-, सरकार के किसी भी क्रियाक्रम से पाँच दस लोग मर जाएं और उसको फिर उग्र आंदोलन का रूप देके पूरी, पूरे देश में, और इंटरनेशनल मीडिया तैयार है इस बात को भड़काने के लिए, उठाने के लिए। बस एक कोई हादसा हो और ये तैयार हो जाएंगे पूरे दुनिया में धनाधन। पर मेरा ज्योतिषी आकलन ये कहता है कि अब याचना नहीं होगी। सत्रह अप्रैल से ये, अ, पंद्रह अप्रैल के बाद में ये जो आंदोलन है ये बड़ा उग्र होगा और उस समय के लिए मैं ये video बना रहा हूँ। हाँ, पंद्रह मार्च, सॉरी, उस समय के लिए मैं ये video बना रहा हूँ कि सरकार अब याचना नहीं करेगी, अब याचना नहीं, अब रण होगा, संग्राम बड़ा भीषण होगा। जब भगवान कृष्ण गए थे अर्जुन से, कई बार याचना की उन्होंने, उस युद्ध को टालने का प्रयास किया, जो हमारी सरकार भी कर रही है। क्योंकि ये जो आगे पहली पंक्ति में खड़े हुए लोग चीख चिल्ला रहे हैं, ये देशद्रोही हैं ही हैं, लेकिन उनके पीछे उन्होंने भाड़े के लोग लाए हुए, पाँच सौ पाँच सौ हज़ार हज़ार रुपये पर डे के मजदूर लाए हुए, उनका कोई कसूर नहीं है, वो मजदूरी कर रहे हैं अपनी। ये भाग जाएंगे, वो मरेंगे, और उसको इशू बना के ये पूरी दुनिया में हंगामा क्रिएट करेंगे, क्योंकि स्पॉन्सरशिप तो कहीं और से है। बट सरकार ये निश्चित करेगी कि अब रण होगा, इनमें से एक एक को छांट छांट के, पकड़ पकड़ के उनकी पूरी तरीके से सुताई की जाएगी। ये आप निश्चित तौर पे जान के चलिए, ऐसा होने वाला है।
जैसे भगवान कृष्ण के अनुरोध करने के बाद भी दुर्योधन नहीं माना तो भीषण युद्ध हुआ था और कौरव समाप्त ही हो गए थे, कौरव कुल समाप्त हो गया था। तो उसी प्रकार से अब जो संग्राम होगा सरकार की तरफ से, ये जो उपद्रवी है कौरव रूपी देशद्रोही, जो खालिस्तान का झंडा लिए, बड़ी बड़ी मशीनें लिए, कह रहे हैं शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे हैं, जो मिर्ची पराली चलाते हैं, जो जो पुलिस वालों को पीटते हैं, वो शांतिपूर्ण आंदोलन के जिसको नाम दे रहे हैं। और फिर आके किसान संगठन बोलते हैं कि सरकार किसान विद्रोही है, किसान इनमें से कोई नहीं है। और ये सब जानते हैं, वो भी जानते हैं जो सामने खड़े हुए हैं, और किससे कितने पैसे मिले हुए ये भी पर्दाफाश होगा। और भयंकर रण के पश्चात इनको पूरी तरीके से देश से, इनको और इन जैसे लोगों को समाप्त कर दिया जाएगा 2025 मई जून तक। अब शुरू होगा और 25 मई जून तक पूरी तरीके से सफाया हो जाएगा। स्वतंत्र जो स्वच्छ भारत अभियान है, जिस तरीके से कचरे और टट्टी को हमने साफ किया है, उसी तरीके से इस टट्टी को साफ करेंगे। आज आपको रेलवे स्टेशन पे, दुकानों पे कचरे का डब्बा मिल जाता है, स्वच्छता मिलती है ट्रेन में, जो पहले नहीं मिलती थी। उसी तरीके से जो पहले गंदगी यहाँ पे साफ नहीं हुई थी, अब इस गंदगी को साफ करने का समय आ गया है। ज्योतिषीय गणना के अनुसार इनका खात्मा निश्चित है। 15 मार्च के बाद में ये और उपद्रव करेंगे और 15 मार्च के बाद अप्रैल मई जून तक ये सिलसिला चलेगा। लेकिन जैसे ही मई में चुनाव समाप्त हुए, इनके ऊपर जो नए नई सरकार बनते ही इनके ऊपर आगाज शुरू हो जाएगा गिरना, डंडे बरसने शुरू हो जाएंगे, ये भागेंगे देश विदेश में, तो भी उनको कहीं नहीं छोड़ा जाएगा। ये निश्चित मान के चलिए। मैंने एक लाइव सेशन में भी कहा था, ये video मैंने इसलिए लगाया कि वो लाइव सेशन बड़ा हो जाता है, बहुत सारे लोग देखते देख नहीं पाते हैं। तो दोस्तों, याचना नहीं, अब रण होगा, संग्राम बड़ा भीषण होगा और देशद्रोहियों का समूल नाश होने वाला है। मैंने पहले भी एक video बना के कहा था कि मोदी का रुद्रावतार देखोगे, चुनाव तक शांति है, तत्पश्चात नहीं। चाहे वो राजनीतिज्ञ हो, चाहे वो किसी प्रकार का देशद्रोही हो, उनका अंत बहुत समय, बहुत नज़दीक है, समय नहीं है बहुत ज़्यादा। आज के video में इतना ही। आशा आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और कंट्रीब्यूट ज़रूर कीजिए जितना भी आप कर सकते हैं। महादेव।